गुरू जी की प्यारी संगत को शत्षत ब्रणाम यह मेरा पहला सट्षेंग संगजी गुरू जी महराज को गलती हो तो मुझे मारफ करना। कोई गलती हो तो मुझसे माफ करना संगत जी जैसे की लाइफ चल रही थी और पहले अपने बारे में थोड़ा सा बताऊंगी कि ऐसा लगता था जिन्दगी में जैसे की 15 दिन तो अच्छे गुजरते थे 15 दिन बहुत अच्छा लगता था 15 दिन बहुत लोग फील होता था हाँ नोराते आते थे तो बहुत अच्छा लगता था कोई गनेश जी पूजा होती थी तो अच्छा लगता था नहीं तो फिर बहुत मन खराब रहता था बहुत अनरजी ऐसे लगती थी लो रहती है तो मैं सूचते थी कहां जुड़ूं क्या करूं जो हमेशा ऐसा ही रहे यह एनरजी ऐसी रहे जैसे हमेशा रहती है जैसे जब कोई पूजा पाठ होती है घर में तो अच्छा लगता है यह एनरजी एसी बनी रहे तो ऐसा हुआ कि काफी दिन से मन में ऐसे ख्याल आ रहे थे कि सब यह कहते हैं कि बहtoous किसी एक से जुड़ना चाहिए और मेरे बे भगता हैं तो उन्होंने बोला अपने थाकुछी के बारे में बता रही थी तो वह सकता है कि मैं भी नहीं के चड़नों में मतलब हो जाओं और शायद से ऐसा कुछ हो जाएं तो उन्होंने मेरे को लेकिन बहुत ही उसमें कहा चांगत हैं तो उन्होंने आंकल को मेसेज किया पक्तिस जुलआई को उन्होंने मैस जिस किया पहला मैसेज था इस नम इफियाम और फैकर अपने आपो ऐसे मेसेजह अन्होंने मुझे वह किया मैंने आपने है मैंठी कोmi ए commandments जूम सत्संग से कनेक्ट कर दिया था तो अंकल का रूटीन बन गया कभी वो सुनते थे कभी नहीं सुनते थे लेकिन धीरे-धीरे उन्होंने रेगुलर सुनना शुरू कर दिया था और मेरा तो फॉन में मतलब सीरीज चलती रहती थी जूम कुछ कुछ मतलब अधर एक्टिविटीज चलती रहती थी जैसे की यूट्यूब देख लिया कोई मूवी देख ली बट यह समय देखती जरूर थी पर मुझे ना सटिस्फिक्शन नहीं हो रही थी end of the day मुझे असा लगते तो कुछ खालीपन है फिर वो शुरुआ तो आंकल नहीं कर दी धीरे धीरे मेरे भी कानों में थोड़ा सत्संग पढ़ने लगा तो ज्यादा तो नहीं सुन पाती थी क्योंकि यह सत्संग सुनते थे मैंने लीड लगानी अपने कान में और अपना कुछ-कुछ सुनते रहना फिर कभी-कभी धीरे मैं भी थोड़ा सा सुन लेती थी मेरे को बहुत पर हाँ मुझे इस बात की बहुत खुशी थी कि चलो ये सत्संग सुनते हैं नहीं तो ये भी सब हम अपना-पना कुछ-कुछ फोन लेके बैठे रहते थे तो ये चीज मुझे बहुत अच्छी लगती थी और बीच में मैं भी कभी-कभी सुनती ही थी तो एक दिन मैंने इनसे कहा कि दर्शन के लिए चलते हैं तो श्राग चल रहे थे तम हम गए नहीं फिर हमने तपस्य अंटी से बोला जो इनकी कुलिक अंटी है तो कि भी हमें ना स्वरूप चाहिए तो उन्होंने कहा कि ठीक है उन्होंने अरेंज करवाया तो हमारे घर के नजदी की एक रीना अंटी से उन्होंने हमें कनेक्ट किया बीना सौरी बीना अंटी से कनेक्ट किया तो हम स्वरूप लेने चले गए साथ सेप्टेंबर था और उन्होंने आठ के लिए बोला था कि आ तो फिर भी मैंने हिम्मात करके यह तो कह दिया क्योंकि पहले मुझे यह लग रहा था पहले ही श्राद चल रहे हैं और नरातों में ले आते स्वरू लेकिन चलो कोई बात नहीं अंकल सत्संग सुनते थे रेगुलर तो इनको यह उस चीज़ से बहुत कनेक्ट हो गए थे और आप हमें मंडे को दे दो आणटी आजी दे दो मंडे था उस दिन तो कहती चलो ठीक है उन्होंने थोड़ा सा टाइम दे हैं भूली ठीक है आज़ो आज़ो फिर हम 630 के करीब गए लेने के लिए और हम जाने लगे जादा घर से दूर नहीं था आणटी का घर लेकिन एक ज जाना है तो अब सोस्ती हों तो मुझे ऐसा लगता है कि वह जैसे कि गुरुजी के रूप में कोई शाक्षा तहसे प्यार से हेल्प करने के लिए मतलब कि भी हाँ इधर उदर भटके ना बच्चे नहीं तो आज के टाइम में कौन इतना प्यार से और को भी टाइम चल रहा कि किसी से मतलब नजदीक आके बात ना करें तो स्वरूप आ गया संगजी उसके बात क्या हुआ कि स्वरूप आया तो जैसे कि मेरा फेवरेट कलर यलो है अब तो गुरुजी का हर एक स्वरूप से इतना प्यार हो गया लेकिन उस टाइं बहुत ज्यादा कनेक्ट नहीं थ से था कि मतलब कुछ है तो महान शक्ति जो लोग इन से इतना जुड़े हुए तो स्वरूप लाए हम फिर हम पहले फोल्डिर स्वरूप था ऐसे गोल करके उन्होंने कलेंडर की तरह एसे गोल करके हमें रैप करके दिया था और हमने आके उसे मंदिर में रखा तो देखती तो में हो जाएगा फ्रेम तो कोई बात नहुरात में करा लेंगे तो लेकिन एकदम से मैंने का नहीं नहीं अभी चलते हैं यह भी फिर हम भागे भागे गए और हम गए थे ना तो और ज्यादा तो कुछ हमें नहीं पता था बच्चों को कहके गए थे कि गुरू जी कि हम भी यह जो है ना हमें आज कराना और हम इसको ना आपके पास छोड़ेंगे नहीं भी चाहिए करें हाँ अभी दे दो के तो ठीक है तो उसने खोला भी नहीं कुछ किया भी नहीं और कैदा गुरू जी का है तो मैं तो वहीं पर शॉक्ट हो गई थी मैंने का आपको कैस और फिर मैंने उसकी फोटोगारह कीच के मेरी फ्रेंच आंटी तो उनको भीजा और किन आंटी सांब लेके आ थी उन को भीजा तो मेरी फ्रेंच आंटी ने बू yakिंगी January दिन तो मैंने का कि मन्दिर में नइसलों रख है एक जल का ठीक है वह जलब रिशाद हो जाएगा औ तो उसने भी विचारी ने फिर बुलिट चल ठीक है, हाँ हाँ वो तो ठीक है, फिर उसने का चाय प्रिशाद भी रख देना, तो मैंने उसको तब तो हाँ कह दिया, और मन में सोचा कि इतना सब नहीं करूंगी, कल को आज करूंगी, और कल को नहीं होगा तो वहम आएगा, त जैसे कि घर में तो हम किसी भी ड्रेस भी गुते हैं, और चेंज करके भी मुझ भी पहन लेते हैं, तो नइ द्रेस भी पहन लेते हैं, तो मुझे इतने ही ऐसा लग कुझा ऑब महान पुरुश आ के नहीं, और गदी पर बिराज में इनके सामने थोड़ी जाओंगी, क्या टो लग रहा है तो क्या है तो वह सब जूखेशन तो गुरुजी मैंने का यह बहुत बढ़ी बाद है घृच्चों को तो पहले अपने चड़नों से लगा रखा यह फिर क्या हुआ कि फिर मैं लेट गई जाके तो लेटे मन में सुचा कि शाद है और ये है वो मन में वहम चल रहा तो फिर मैंने सुचा चलो कोई बात नहीं जल प्रिशाद के लिए कहा है तो मैं जल प्रिशाद तो रख देती हूं मैं उठी मंदे से एक छोटा सा ग्लासी थी पीतल की वो नि चैपर प्रिशाद रख दो बहजन प्रिशाद रख दो हैं अब वह पुद्व प्रिशाद दो आप हमारे घर में शाक्षा शाक्षाट विराजमान है वह बाद मुझे ऐसी क्लिक करी फिर मैं लेट गई मनमन में मैंने सोच लिया था कि कलसे में चाय प्रशाद भी रखोंगी और अच्छा हमने अंकल ने और मैंने आपस में डिसकुस नहीं किया रात को मैं सुबह उठी विचल विचल चाय डाली नीथी और मन में था कि मैं चाय दूंगी और आपस में डिसकुस नहीं किया था तो इधर से पूसा करके अंकल आया उंकल कहते हैं गुरु जी कहरे है मेरी चाय कि करेंगे या नहीं मतलब ऐसे मन में विचार आता है लेकिन मुझे ऐसा लगा कि जब गुरुजी के साथ जब को इनसान कनेक्ट हो जाते तो गुरुजी अपने आप ही जो सेवा उससे लेनी है या जो उसको उनको अच्छा लगता वह अपने आप खुता चला जाता मुझे इस नहीं बनाते हैं लेकिन मेरी ऐसी आदत थी कि मैं हर चीज चक्के बनानी बेशक हाथ दो लेती थी पर मैंने का नहीं आज से मैं गुरुजी महराज के लिए प्रिशाद बनाओंगी जो भी रोटी प्रिशाद सब्जी प्रिशाद ऐसे तो मैं कभी भी टेस्ट नहीं और जब बिना टेस्ट के मैंने बनाया तो वो इतना एकुरेट बनता क्योंकि उस पे गुरू जी का आशिरवाद रहता था तो ये तो स्वरूप से लेके हुआ कि भी कैसे कैसे क्या हुआ संगजी जब स्वरूप आया उस टाइम पे मेरे डैड़ी की तब्या ठीक नहीं थी और स्वरूप आया उसी दिन पापा को उसे एक दिन पहले ही वो पोस्ट्रेट कैंसर डाइग्नोज हुआ था तो हमारी तो छोटी बुद्धी है और मैंने बहुत ज़्यादा ससंग भी नहीं सुने थे तो मैंने अपने मन में सुचा था गुरूजी इस टाइम पे इसलिए आया शायद डैड़ी को कुछ हो जाएगा ना तो मुझे संभाल लेंगे शायद इनका इस टाइम पे आना यही यही हो सकता क्योंकि पापा की ठीक नहीं है तो मन मन में यह बात चल रही थी लेकिन यह बात मैंने अंकल से भी शेयर नहीं की थी बट फिर थोड़े दिन बाद हां उसके बाद फिर हम बड़े मंदिर गए म तो मत्था टेक ने गए उस टाइम पे दर्शन खुले नहीं थे और हम भार से आ गए थे क्योंकि हमारे पहले दर्शन थे भार से तो मैंने आँटी ने बोला कि कुछ ले जाना गाड़ी से भी ब्लेसिंग मिल जाती है तो मैं दाल प्रिशाद और रोटी प्रिशाद लेके दाइगनॉस हो गया था लेकिन एक और तकलीफ पापा को बहुत रहती थी वह कहते थे मेरे पेट में बहुत ज्यदा कटन सी महसूस होती है कुछ इतनी आनीजीनस रहती है कि वह डॉक्टर से शेयर नहीं कर पाता कि वह चीस क्या है उससे पापा बहुत परिशान रहते थे तो वो परिशान हमने पापा को खिलाया तो शाम को और हमने उनको विशाज दिलाया अंकल ने अच्छे से कहा कि और कोई दिक्कत दी हो या अब आप ठीक हो जाओगे तो बोले हाँ जी और उनन मात्य के लगा के परिशान खा लिया शाम को हमने उनसे पुछा कि आपकी और पापा ने यह चीज महसूस करी कि प्रिशाद घाने के बाद और एवन हम शायद एक दो बज़े तक उनको प्रिशाद खिला के आये थे और चार-पांच बज़े उन्होंने यह बोल दिया था कि वह शौप पे जाते हैं उनका अपना बिजनस है तो वह शौप पे जा रहे जा और मैंने का कि बस अब मंत्र जाप करो और इन पर विश्वाश रुखो तो वह ठीक है उसके बाद क्या था कि पैट स्केन होना था उनका तो कि वह देखना था कि वह कितना स्प्रेड हुआ है अंदर बॉड़ी में तो नहीं चला गया है तो संगत जी उसकी रिपोर्ट बिल्कुल नॉर्मल आई और यह आया कि बस उसी एरिया में थोड़ा सा पोस्टेट है पोस्टेट में ही कैंसर और अदर्वाइस और सारा कहीं भी नहीं गया तो जै गुरुजी शुकराना गुरुजी संगत जी उसके बाद फिर उनकी रिकवरी हुई और फिर उनका पोस् गुरुजी महाराज मुझे पूरा विश्वाश है कि अपनी महेर करेंगे फिर उसके बाद संगत जी मैं एक दिन दिन में ऐसे बैठी बैठी और सत्संग सुन रही थी तो एक आंटी ने बोला कि मेरी तब्यत खराबती और मेरे पास कोई भी नहीं था तो गुरुजी महार मेरे तुलसी जी गंबले में आके बैठी और बहुत देर बैठी रही तो मैं सोच रही थी कि मुझे तो कहां बटर फॉलिए यहां तो इतना सारा पॉलिशन है और चलो गुरुजी महाराज अपने चरनों से जोड़ लिया यह पूरा विश्वाश है अच्छा संगत जी मुझे गुरुजी की शक्ती पे कभी भी शक नहीं हुआ पर हाँ जैसे संगत बोलती है कि वो खुछ चुनते हैं तो मैं ये जरूर सवाल पूसती थी उनसे कि सच में आपने मुझे चुन लिया मैं इस लाइक हूँ तो ये सवाल मेरे मन में बहुत चलता था तो मैं कहती थी गुरुजी माराज मुझे बस इस बात का मतलब साइन दे दो कि सच में आपने मुझे चुन लिया तो अपने चर्णों से जोड़ लिया चर्णों से जोड़ने वाले अब ये है कि शुरु शुरु में जब ससंग सुनते थे कि गुरु जी से मांगना नहीं है और यह तो मैं मन मन में सोचती थी अब गुरु जी से मांगना भी नहीं है तो इनसे बोलें क्या फिर एक दिन एक ससंग सुना उसमें यह लाइन किसी ने बोली कि बस गुरु जी से यह अरदास करो तो कि अपने चर्णों से जोड़ो मुझे इतना अच्छा लगा कि हाँ सच में ये बोल सकते हैं नहीं तो किसी भी मंदिर में जाते हैं और मथ्था ठेकते हैं अर अपनी चीज मांग के आ जाते हैं तो गुरुजी से तो अब यह कंवर्शेशन होगी गुरुजी से तो कि बता रही थी तो उन्होंने संगत ने कहा कि असे तो मैंने का गुरुजी महाराज यहां तो बटरफ्लाई दीखेगी नहीं पर कोई बात नहीं करते और कोई बात नहीं मुझे नहीं दीखेगी तो भी मेरा विश्वाश आपके उपर पूरा है तो संगत जी एक दिन सेकेंड जब हम बड़े मंदी जा रहे थे तब भी दर्शन बहार से थे अंदर खुले नहीं थे खुले अंदर से दर्शन अलाओ नहीं थे तो घर से गाड़ी निकली और थोड़ी दूर गई और करीकरी हुआरे घर से फॉर्टी फाइव मिनिट्स का रस्ता है गुरुजी का अच्छे से दर्शन दे के दिल को खुश कर दिया और थोड़ा ये विश्वाश हो गया कि हां गुरुजी ने हमें अपने चर्णों से लगाया है तो जब वापिस आए तब भी फिर संगा जी 28 सेप्टेंबर को मेरी भावी का ऑपरेशन हुआ था नहीं 29 को ऑपरेशन हुआ गइलता खवी जी और मैंने 28 को श्रू पुरान शुरू कर देती थी मैं जब भी फोन खोलती थी तो कोई-कोई संगत ऐसे बोलती दी कि शिव पुरान गूरुजी ौरू जी कहते हैं जग्या ख़णता लWind तो मुझे ऐसा लगता था क्योंकि शिव पुरान मेरे आट्यों 9 महीने से रखी हुए थी तो पर यह है कि मुझे इस बात की खुशी है कि 8-9 महीने से मैंने नहीं पड़ी कोई बात नहीं पर अब मेरे गुरुजी महराज की आगया से मैंने शुरू करी है तो उस चीज की मुझे बहुत खुशी थी मेरे अंदर से आया कि नहीं यह मैसेज मेर लिए तो मैंने अपनी शिवपुरान 28 से स्टार्ट करती थी 29 सेप्टमबर को मेरी भावी का भी ऑपरेशन हुआ यूट्रस रिमूव हुआ तो ममी ने बोला कि तुने तो शिवपुरान शुरू करती और अब 39 को तीरी भावी का ऑपरेशन है तो तू तो नहीं आ पाएगी म मैंने का कि ममी नहीं ऐसे कोई वहमों से मैंने स्टार्ट नहीं करिए कि मैं ऐसे पढ़ूंगी ऐसे पढ़ूंगी गुरुजी कहते हैं कि वह सेवा भी करो और जम टाइम मिले तब बढ़ लो तो 28 के बाद 29 से तो भावी के चकर में हॉस्पिटल जाना पड़ा तो 28 को पुरान पड़ती थी चार दिन बाद भावी डिस्चार्ज हो गई अच्छा भावी जब ओटी से आई तो उनको बहुत पेन हो रहा था जैसे पेंट किलर का असर खतब हो रहा था तो उनका दर्द बहुत बढ़ता जा रहा था तो मैंने क्या क्या फोन में मंत्र जाप लग की तो मैंने वो लगा दिया उनको वमिटन्ग निए रात में जाके कहीं व हलकी सि और उनुह भाई अच्छा लगता था जब मैं जाके मंत्र जाप लगाती थी तो जया गूरो जी उनके मंत्र में इतनी शक्ति चैसे ज़्यादा तक्लीव होने नहीं दी और वह बिल्कुल काम कर लिया करूंगी तो साड़े दस के करीब मैं बैठी हुई थी खिड़की से बटरफ्लाई आई और वह जहां मैं अभी बैठी हूं यहां विंडो है तो यहां पर ही वह बटरफ्लाई यह से घुमने लगी तो मुझे ऐसा लगा कि गुरू जी कह रहे हैं कि भी आप दिन म जाती है क्योंकि मैंने तो खुद ही कहा था कि कहा बटरफ्लाई दिखती है आज की जवाने में कितने साल हो गए मुझे 17 साल हो गए इसी खिड़की में इसी भालकनी में मुझे आज तक बटरफ्लाई के दर्शन नहीं हुए पर गुरू जी महाराज ने मुझे मतलब इतने के आना था तो अच्याइब नहीं स्वरूप स्वरूप 7 सेप्रममर को आया था तो मैं बार बार कर रही थी कि नोराथों में आती थी आना तो मुझे स्वह घुरू जी करें देख-ड़ू ई कि 라沙ा च्छी आभी भी कितना वहम कर रही है तो फिर मैं नोरातों की बताती है मैं चीव पूरान पढ़ रही थी तो उस टाइम पे संगजी चौते दिन के पांचे दिन के बाद ही मुझे जब मैं लेटने के लिए गई तो लेटने के लिए गई तो उन्होंने गुरु जी ने जो चिनार पत्ते वाला जो गुरु जी का चोला है हαλका स्काई से परपल से कलरका हूँ और हाथ ऐसे करके वो बैठ ए हूँ है वो उस चोले में मुझे और जैसे मैं शिवपुरा जैसे बैठ के बैठ एन परती हूँ उसी जैसे बैठी हूई हूँ और मैंने आँख बंद कर रही है और मेरे body में shivering होती है मुझे स्वप में ऐसे दर्शन हुए और ऐसे बैठी हो जैसे body में shivering हो रही है और एक परदा सा हटा और फिर मुझे दिखा ही दिया कि वहाँ पे ऐसे purple चोले में और face बहुत ज़्यादा clear नहीं था पर जैसे तीर का जो case होता है जिसमें तीर डालते हैं वो पर उसमें मोर के पंक है तो मुझे पांच छे दिन बाद ऐसे दर्शन हुए पर मैंने सुचा कि नहीं नहीं ऐसे ही होगा पर वो दर्शन मुझे रोज याद आए रोज याद आए तो जब नौरातों में मेरी सास ने बोला कि भी स्वरूप मुझे चाहिए तो हम वो स्वरूप लेने के लिए गए तो आँटी तीन स्वरूप लेके आई थी एक बहुत छोटा था और दो और थे तो हमने वो दो और ले लिये जब दूसरा लिया तो मैंने का हाँ इसी में ही तो गुरूप जी ने दर्शन दिये मुझे तो संगत जी फिर वो स्वरूप तो मैंने रख लिया वो तो मैंने आज तक भी किसी को नहीं दिया क्योंकि उससे तो मुझे ऐसा लगता है कि इसमें मुझे गुरूजी ने दर्शन दिये और दूसरा स्वरूप हमने अपनी सास को दे दिया जब अँकल जा रहे थे मम्मी के पास लेकि उस स्वरूप को तो अंकल कह रहे कि मेरे बी स्कूटी के आगे बटरफलाई और बटरफलाई तो कहते हैं कि गुरूजी बढ़े मंदिर करे मन्दिर नहीं और को यह भाएं से कि जांए कि क dif Always मंदीर कुल गया था था तो ऑप संगर जी मैं गई तो औरneath एसी लगी उसके लेगे डियक्त को गर में आने के बाद पहले सतसंग का किसी आंटी ने मुझा लिया क्योंकि क्या कर नहीं रहा था, लेकिन मैंने एक दो आंटी से का था कि अगर कहीं भी हो का। ज्यादा संगत ना हो तो प्लीज मुझे बुला लेना जरूर तो वो बोली ठीक है तो जब एक आणटी के हाँ पहला सत्संग हुआ तो उन्होंने मुझे बुलाया और उस दिन तब्यद मेरी ठीक नहीं थी काफी मेरे पेट में दर्द हो रहा था तो मैंने अंकल से कहा कि कोई नी आप चले जाना क्योंकि हमें बड़ा मन था कि हम देखे कि कैसे मतलब सत्संग होता है और क्या होता है तो मैंने गुरुजी से का गुरुजी माराज मेरा बहुत मन है आने का आगे आपकी इच्छा तो अंकल चले गए बोले ठीके मैं जाता हूं और अंकल को किसी थोड़ा सा कुछ काम था और उसके बाद बोले मैं नीचे के नीचे ही चला जाओंगा तो इन्होंने थोड़ा तो मैं तयार हो जा चल दे सॉरी मैने अंकल को बोला फोन करके आप निकल चुके क्या वहां पर पहुंच गए क्या बोले नहीं अभी तो मैं आई पांच मिनिट में तो मैं तैयार होके चली गी और उस दिन संडे था मैं संडे के फास्ट भी रखती थी तो एक दिन अंकल प अगरा में इतना विश्वाश रखते भी नहीं थे वो मनाई करते थे और वो तो अम्रित है अगर मिल गया तो संगर जी हम दोनों वहां गए सत्संग में जब हम गए तो जाते ही हम बिल्कुल नए थे वहां पर किसी को नहीं जानते थे और हम गए और उन्होंने हमें बुलाया हमने मत्था ठेक हम बैट गए बैटने के बाद उन्हों ने जब हम दोनों को बुलाया और भोग लगाना था गुरूजी को चाये प्रिशादका या कुछ होगा अंदर उसके वह हमने नहीं देखा तो उन्होंने हमें बुलाया और कहा कि अपने माथे के लगा और ऐ सकता है कि हम नए हैं और ऐसा कहीं भी नहीं होता किसी नई संगत को इतना प्यार मिले क्योंकि लोग तो वहमों में रहते नए लोग हैं पता नहीं कैसे होंगे कितनी शुद्धी है कितनी नहीं है कैसे हैं मतलब इतना विचार करते हैं देखो आपके आके आपके सत्संग में आके तो इतना अच्छा है कि नया पुराना कुछ नहीं और इतना प्यार मिला तो मैं उस दिन बहुत ज्यादा मुझे अच्छा लगा तो फिर वहां पर प्रशाद मिला हमने खा लिया और वहां से सत्संग में जाने की शुरुवात हुई फिर सत्संग भी संडे को अटेंड किया तीन संडे बीते तीनों संडे को सत्संग अटेंड हुआ और तीनों संडे मैंने वह फिर प्रशाद खाया व्रत का करीब करीब शाम को प्रशाद मिल जाता तो मैं खा लेती थी फिर एक दिन गोवर्धन था उस दिन भी संडे था तो उस तो इतनी में एक संगत आंटी का फून आया कि ऐसे ना आटी आप आ जाईए और सत्संग करेंगे तो मैंने खाए आज तो नहीं आ सकती और मेरा फास्ट भी और मेरे को इनलाज के यहां पर जाना है तो बच्चे बोलने लगे देखा आप गुरुजी को ऐसे मत बोलो कि क्या ह होगा और उन्होंने तो आपको बुलाई लिया देखो प्रशाद आपको मिली जाता हूं से पर मैं जाई नहीं सकती थी फिर मैंने उन आटी को का मैंने आटी आज मेरा फास्ट भी और मुझे मां भी जाने तो संगत आणटी ने कहा कि देखो इतना फास्ट वगरा मत रखा करो क्योंकि गुरुजी को भी फास्ट वगरा से कोई इतना अच्छा नहीं लगता था तो मैंने का आटी बात तो सही है आज मेरे को बहुत वीकनेस भी हो रही है तो वह बनी देखो आपको इतनी वीकनेस ऐसे नहीं होती थी मैं हमेशा ठीक रहती थी जब मैं सट संग में गई थी न संड़े को तो भी मेरे को ऐसा लग लग रहा था कि ना खाऊंग या ऐसे नहीं लगता था कि खाना है खाना है बट मुझे यह पता था कि प्रशाद है अमरित हैं तो वह मैंने बड़ी खुशी से खाया था तो फिर जब मैंने वीकनेस की बात और उसमें उस दिन ऐ पालनेस और इतनी वीकेनस तो आँटी नेका देखा आपको वीकेनस लगई हैं वह चीजँ गुरूजी को कितना मतलब उनके ऊपर इफक्ट आता उनको अच्छा नहीं लगता तो ऊच्छा एंटी ठीक है मैं देखती हूं क्या करना हैं तो और नहीं बोलती तो मैं अपने फा गया है या मतलब उन्होंने बस इतने ही फास्ट करवाने थे बर वह पूरे हुए और मैंने उध्यापन किया पहले फिर मैं वहां अपने इनलाउस के आंगई गोगधन की पूजा करी और फिर हमने वहां पर प्रशाद खाया तो जै गुरुजी संगजी होई का फास्ट था त तो उन्होंने बुला कि होई के बर्तिवाले दिन कि यहीं आजाओ सत्संग भी कर लेंगे और रात को तारों को अर्ग भी दे देंगे तो वो जो संगत हैं वो बहुत ज्यादा सत्संग में रख लेते हैं कि एक गंडे का दो गंडे का तो जब उन्होंने बुलाया तो मैंन सम्हण को सटसंग के बाद और त्राव को अर्ग के ले लगे तरात का टाइम था और किसी को दर्शन नहीं हुए और वो वहीं इसे घूम के और वहीं की वहीं मतलब दर्शन खतम हो गए तो वो गुरु जी नहीं ये बताया कि हाँ ये बात सच है कि भी मेरी ही आग्या होती है तो जै गुरु जी शुक्राना गुरु जी संगा जी शिव पुरान के बारे में बताती हूं कि जैसे अठाई सेटमबर को शुरू करी थी और शिव पुरान में लिखाये कि बहुत ही शुद पवित्र और बहुत महान पार्ट है तो इसको उत्सव की तरह मनाना चाहिए जब इसका उध्यापन हो जाए तो मेरे मन में था और अंकल ने भी बोला था क्योंकि और पापा के ऑपरेशन की टाइम पे भी मैं वो पढ़ी रही थी तो मैंने सुचा चलो अब ये खतम हो गई है तो थोड़ा सा प्रिशाद बना कि मंदिर में बाटाओंगी तो संगत जी अंकल की मीटिंग आ गए इस सुबह हम निकल नह पाए तो नहीं निकल पाए तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी क्योंकि गुरुजी की का हुकुम है कि वहम नहीं करना अगर कुछ ऐसा होता है तो मन में वहम नहीं लाना मैं बहुत रिलैक्स थी और शाम को एक संगत का वह नहीं संगत का फोन आया कि आँटी आज श पुरान पुरा हो ए बोली फिर तो आँटी आज आपी का सथसंग बनता है मैं अच्छा तो सेवा बोलो तो उन्होंने मुझे छोटी सी सेवा दी कि ऐसे से बना के ले आना और हम चले गए तो वहां चले गए तो वह गुरुजी की इच्छा थी कि यहीं होगा सब कुछ क्य शिवकी संगती में click सुने के लिए खुष होती है तो हमारी साथशंग किया गया गुर्व जी जैसे हम सुनते की मत्त प्लबश प्लब्स्टी में कुछ नहीं चड़ता हुए ये सब हमें पता था और लेकिन क्या हुआ कि जब आर्थी आई तो अंकल ने जेव से बता नहीं कई सच्छंग हमने अटेंट कर लिए थे प्र पैसे नहीं चड़ते पर अंकल ने अचानक से जेव में हाथ निकाला और उसमें पैसे चड़ा दिये तो आंटी ने मिला अंकल आपने यह क्या किया यह तो नहीं रखते हैं आर्ती में हम तो यहां तो ऐसा कुछ नहीं होता मैंने का हमें भी पता था पर पता नहीं आज इन से क्या हुआ तो उन्होंने ऐसे का कि चलो यह भी गुरुजी की मर्जी और उन्होंने का कि यह सेवा में कहीं लग जाएंगे और उन्होंने उठा के साइड में से दरबार बना रखा है गुरू जी माहाराज की इतने अच्छे से श्वरवू लगा रखें तो अच्छे से मतल की चलो मथ्यद्धा उप्छी सब्च हो गया लेकिन दक्षिना रह गई जैसे कहते हैं कि बहुत देर से दक्षिना कर रही थी ना तो वह दक्षिना थी कि ले तेरी दक्षिना भी मैंने वो करवा दी वहीं पर तो गुरुजी महराज का इतनी महर है कि अगर हम कुछ भूल भी जाते हैं अलबता तो इतना उन्होंने अब हमें मतलब रिलाक्स और इतना वहमों से दूर कर दिया कि हो गया तो ठीक नहीं हुआ तो गुरुजी की आते हैं या होते हैं या पता चलते हैं स्वरूप के रूप में भी वह तब ही आते हैं जब उनकी आगया होती है तो संगत जी जब मेरा बेटा लास्ट टू लास्ट में था तो वही बात है पहले तो पंडितों में ही सब कुछ देखते थे उन्हीं से पूछते थे तो एक नहें कहा था कि एक अस्ट्रो लॉजर ती डेड़ी थी तो उन्हें यह कहा था कि भई आपके बेटे का तो यह भी नीच का है सूरी भी नीच का है और इसका तो तो 10% भी मेनद करेगा तो इसके 50% नमबर आएंगे अच्छा अब बताओ कितनी मेनद करके बच्चे के 50% नमबर आएंगे आप उसको भी बेटे को भी बहुत समझाए कि बहुत मेनद करनी है तो मैंने का कि चलो सब माएं कुछ ना कुछ करती हैं बच्चों के लिए और तो कुछ मुझे आती नहीं थी मैं मंदिर चली जाती थी वहां जाकि और मंदिर में भी आप तो थोड़ा शिवलिंग पे मैं जल चड़ा देती थी नहीं तो पहले बच्पन से तो सब ने इतना डरा के रखा हो था कि शिवलिंग और हनमान जी की तरफ तो देखना ही नहीं है तो तो मंदिर जाती रही जाती रही और बस यहीं वहां विंदी करती थी भगवान से कि भगवान कितने भी नंबर आए कैसे भी आए आपको देखना है बस इसका एड्मिशन ऐसे कॉलिज में कराना जहां इसको दोस्त अच्छे मिले कमफर्ट जोन मिले कोई बुली करने वाला तो यह मेर को यह था कि बस यहां भी पढ़े जिस भी कॉलिज में पढ़े बस यह खुश रहे तो गुरुजी की तो कृपा द्रश्टी थी बहुत पहले से तो उन्होंने क्या कि कॉलिज में जब यह फर्स डे गया इसके 80% नंबर आये और जिम्स में इसका एड्मिशन हो तो जब यह पहले दिन गया तो वहां पर तो कॉलिज में भी इसके 5-7 फ्रेंड उसी दिन से बहुत अच्छे से बन गए और इसको वहां जाते ही क्लास का सी यार बना दिया था तो यह बड़ा खुश खुश आया तो मैं कई बार खाली बैठती थी तो मैं कहती थी कि मतलब कितनी मेहर है मालिक की कि देखो बच्चा परिशान नहीं वार मेरी यह इच्छा थी नंबर भी ठीक है और कॉलिज भी ठीक है तो जब हम स्वरूब लेके आए ना तो मेरे बेटे ने बुला ममा यह वाले गुरुजी तो मेरे जो जितना मेरा बड़ा ग्रूप है उन सब व महार शिव ने मुझे यह आशिरवाद दिया उनकी दृष्टी थी मुझे तो जय गुरुजी शुकराना गुरुजी संगत जी जो जो उनके आशिरवाद होते हैं उनके बारे में हमें पता चली जाता है तो मैं इस चीज़ के लिए बहुत पकी हूं कि उनके अलावा कोई क पर ही नहीं सकता और इस चीज़ का मुझे साइन तब मिल भी गया कि संगत तु अच्छी मांगती थी तो देख संगत कैसी मिली है तो इसका बड़ा बहुत भारी भारी बहुत ज्यादा ज्यादा बहुत सारा शुकराना मेरे मालिक का संगत जी जैसे कि गुरुजी ने जब स्वरूप में आए तब तो बहुत लाइफ चेंज होगे उससे पहले ही दस-पंदा दिन से ही अ उससे बीज दिन पहले क्या हुआ कि स्टोन पहने हुए थे अंकल ने बहुत सारे पांच-छे यहां पे राशी वाले स्टोन तो उन्होंने यहां पहने हुए थे तो एक दिन उन्होंने उतार दिये तो उतार के मंदिर में रख दिये मैंने सुचा शुद्धी करके पहनेंगे तो शुद्धी करके पहनेंगे एक दिन हो गया दो दिन हो गया तो इन्होंने नहीं पहने मैंने का ये क्यों नहीं पहने करे अब नहीं पहनोगा छोड़ो तो मैंने कहा अच्छा इन्होंने बाद में सचमे नहीं पहने वो और अभी तक भी नहीं पहने तो मैं मनमन में सोच रही थी इतना confidence कहां से आया कि मतलब इन्होंने पहने नहीं और उसके बाद जब हम सचसंग से जुड़े जूम से जुड़े और जैसे ग्रूप में भी सचसंग सुने तो पता चला कि गुरुजी को तो ये स्ट्रोंस वगरा बिल्कुल भी पसंद नहीं थे वो तो बिल्कुल मना करते थे कि इन चक्रों से दूर रहो ये चीज़े ठीक नहीं है तो ये गुरुजी की आ गया थी और उनका हुकम था जो ये इतना बड़ा काम इतना कॉंफिडेंटली कर पाए और वो भी ऐसे टाइम पे कि लॉक्डाउन चल रहा है ऑफिस की बुरी हालत है लेकिन इनके मन में बिल्क 13-14 साल की उमर से ही पेट में दर्द महीने में दो दिन तो मुझे इतनी कस्प के पेट में दर्द होता था कि मेरे ममी डड़ी ने भी बहुत इलाज करा लिया था मेरा और शादी के बाद भी इलाज हुए और अभी तक भी अब मैंने ट्रीटमेंट लेना छोड़ भी दिया बस दो दिन मेरे को एक दिन तो बहुत दर्द होता है उस टाइम पे तो तीनों मेरे दोनों बच्चे और अंकल सब मेरे उसमें आ जाते हैं कोई पानी देगा कोई सेवा करेगा ऐसे करके तो अब दो महीने से संगा जी मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होती है मेरा इतना मतल प्रॉब्लम है तो जब बच्चे छोटे थे तो वह कहते थे टैस्ट बना दो ममी हमारा टैस्ट तो मैं कोश्च बनाने की कोशिच करती थी तो मैं ज्यादा लिक भी नहीं पाती थी मेरे ये तीन तीन उंगलियां और ये हिस्सा ना ऐसे इसे करने में दिक्कत होती थी और जैसे शिव पुरान जब मैं पढ़ती थी तो कहते हैं कि गुरुजी संगत को बढ़ा लेते थे कि इतनी देर बैटना है नहीं आप नहीं जाओगे या कोई नहीं संगत हो तो वही काम गुरुजी महराज ने शिव पुरान पढ़ा के और मुझे ऐसा लगता है कि कई बार तो मैं आधा गंटे बैटती थी कई वर में तीन गंटे भी शिव पुरान पढ़ लेती थी और कई बर दो गंटे भी और सर्वाइकल की इतनी प्रॉब्लम है मुझे तो मैं ऐसे हाथ रखती और पढ़ती रहती थी और ऐसा लगता था कि मलब उठने की इच्छा नहीं है त तो इतने सर्वाइकल और इतने पेन में भी आप देखिए मैं इतने घंटे पढ़ लेती थी तो ये सब कौन कर सकता है गुरुजी के अलावा कोई नहीं कर सकता मुझे अब शरीर में ऐसे कभी नहीं लगता और जो मैं शुरू में जैसे कि मैंने का कि लो फील हो जाता था ह जब स्वरूप आया था और जब शुरू में दो तिन सत्संगी मैंने टन करे थे तो संगजी आप मानना मैं पूजाओ करके उड़ती थी और संगजी गुरु जी और संगजी और गुरुजी बस मेरे यही चलता रहता था कि बस ऐसे बोलूँगी ऐसे बोलूँगी और ये भी तो हुआ था ऐसे भी तो उसके बाद तो इतनी positivity आई कि बस पता नहीं मैं सारा दिन ऐसे गुरुजी से और संगत जी से भात करती रहती थी हां सत्संग के मतलब ऐसे लाइव में पहली बार बेशक आई हूं लेकिन मैंने मैं संगत से और गुरुजी मेरे हर मतलब पल-पल मेरे साथ रहते हैं जै गुरुजी संगत जी बच्चों के बार में बताती हूं कि बच्चे शुरू से मतलब ऐसा नहीं लगा बच्चे बच्चे को तो इन्होंने इतना प्यार से जोड़ा अपने साथ बेटी मेरी 8th क्लास में और मतलब उसका वह इतनी क्लियर रहती है टुम बी लो गुरु जी को भिला दोव झाल तो वह बुलिमाम जुआ सब्सक्राइब कोफी बना लोग कोई बात नहीं तो daughter będzie को बहुर जहाना है है तो उसने क्या किया अपना मग लिया और केती मौप मैंने मैंने जिस साइज मग में मैं पीती उतने के मैंने डूट डाला था और सेम उसी तरीके से कॉफी बनाई थी और कॉफी इतनी फालतु बनी वह इतनी सर्प्राइस थी तो Safety तो मुझे इतनी खुशी हुई कि देखो कितना सोच को पलड़ दिया गुरू जोड़ दिया कि हर चीज में हमारे गुरू जी ही रहते हैं हमेशा संगजी यह हल्दी कुमकुम होता है साउथ इंडियन्स में तो एक आंटी ने मुझे बुलाया था तो मैं वहां हल्दी कुमकुम के लिए चली गई और उन्होंने मुझे हल्दी कुमकुम लगाया और उन्होंने बोला कि माता के मंदिर में चलोगी तो मैंने का हां जी मैं इभनाँ आइछा था कि प्रशाद लेके जाना है तो तुम तो ना कमल का फूर लेकर चड़ादे ना कूंकि पैषों में अच्छा रहता है मैंने कहां जाए है को यह पनाँ में में कर दिया मेरे काическая मतलब मन मांगने का आ मुझसे तो ये गल्टी हुई है पिर मैंने गुरू जी को अरदास करी कि मालिक अगर आपकी इच्छा हो तो भेजना आपकी इच्छा हो तो मत भेजना संगर जी फ्राइडे को हमें जाना था तो फ्राइडे को दिवाली से पहले की बात है तो सफाईयों शुरू कर दी थी हमने तो मैं है फस्ट हाफ में तो सफाई कर Bye तो मैं दिमाग से बिल्कु सकिपो हुगया तो एक दो वजे चार वजे निकलना था तो मैं ने एक दो बजे केके करीब मैंने उनको फोन किया पर मैं अपने मूह से भी नहीं मना करना पोन किया तो उसके बीच में मुझे पेट में दर्द शुरू हो गया तो मैंने behave का छीटि मेरे ना पेट में नए हल्का लू का जूद खीड बिल्काल्ट तो ठीक भी हो सकते है तो फिर वो एंति ने कुझी बोला कि divingую बीच में और उब्रिद दर्द को लेटी तो मुझे थोड़ी देर बाद ऐसा दिखाई देता है कि फेस तो गुरुजी का और नीचे जो चोला है वो पूरे लाल रंग का माता का है तो गुरुजी ने ये बताया कि परिशान होने की जरूरत नहीं है मैं ही सब कुछ हूँ और ज्यादा वहमों में पढ़ने की जरूरत नहीं है और मैंने इस चीज की माफी जरूर मांगी कि मेरे मुझे क्यों निकला रहा है कि हाँ मैं चड़ाऊंगी और फाइनस में मुझे वो है वो है कुछ भी तो गुरू जी महाराज की ऐसी मेहर है कि जहां कुछ इदर उदर कुछ होता है तो वो संभाल लेते हैं तो जै गुरू जी शुकराना गुरू जी संग जी मेरी ममी के हाँ पे रेंट पे नीचे लोग रहते हैं तो एक दिन ममी का फोन आया कि उनका बेटा रेंट में जो है उनका बेटा सेकंड येर में और वो एक लैटर लिखा उसने अपने पेरेंट्स को कि मैं बड़ा आदमी बनके या बाऊंगा और वो घर छोड़के चला गया तो मैंने का तो थोड़ा दुख भी हुआ लेकिन मु पान-छे दिन हो गएं और ममी का फिर छे दिन यदिन आज अनफ दिन हो गएं बहुत बुख भून है चलो हग Spl who old जी मैं पार्ट से उठी और एकदम से मुझे उनकी याद आई और मैंने मत्था टेके गुरुजी के आगे अरदास करी मैंने का मालिक कुछ ऐसा नहीं मांग रही हूं और एक मा का दर्द है आप जानते हो सबसे ज़्यादा आप देखो उसने काई कि मैं बड़ा आदमी बन के आएगा तब तक तो उसकी मांखा क्या हलोगा तो है गुरुजी महाराज उन पर अपनी कृपा द्रश्टी डालिए तो संगा जी मैं जाके लेटी और रात हो गई थी नौ दस बचे उस दिन कुछ ऐसा था कि मैं 10-11 बचे के करीब जाके लेटी और मैं ठक भी गई थी तो म ममी ने ऐसे बताए कि उनका बेटा मिल गया फिर मैं वहां से उठी और गुरुजी महाराज को मत्था टे के शुक्राना करने आई और उस एकदम से मेरे मूं से निकला यह मेरे गुरुजी ने किया है उनको बोल देना गुरुजी का थैंक्यू कर देंगे तो ममी ने का हाँ मैं है और संगर जी बेटे के बड़े की बारे में बताती हूं कि बेटे का बड़े था 10 नवंबर को तो जैसे हम वीडियोस देखते रहते हैं और जब मैं कनेक्ट हुई तो मैंने अपने आपको अपनी लाइफ को इतना चेंज कर दिया कि मैंने काफी सारे गुरुजी के ग और वो सब मैंने छोड़ दिया और मैं इनी चीजों से कनेक्ट हो गई तो जब मैं ऐसे फोन देख रही थी तो एक वीडियो आया उसमें गुरुजी का सत्संग कर रहे थे और वहां क्या चल रहा था कि बढ़ाई हो जनम दिन की बढ़ाई हो वो वीडियो ना पहले कभी आ ना कभी कोई अभी अभी तक मैंने ऐसा कोई वीडियो नहीं देखा तो खहते हैं ना कि गुरुजी अपनी बढ़ाई हो अपना मैसेज और कुछ भी हो वो किसी ना किसी तरीके से पहुँचा ही देते हैं तो यह हमारे गुरुजी के लावा कोई भी नहीं कर सकता तो गुर आपके चर्णों से जुड़ने की जो शक्ती और खुशी और जो एक अलग उमंग है ना वो कहीं भी नहीं है मेरे मालिक वो मुझे अच्छे से पता चल गया और बस आप तो अपने चर्णों में सेवा देना और मैं इतनी आलसी थी संगर जी इतनी आलसी थी कि अगर हम दो बं सब्सक्राइब और सुबह उड़ती थी तो यह सोच की उड़ती थी कि दुपैर में सो जाओंगी और फिर थोड़ा सा काम करती थी और मैं दुपैर में सो जाती थी फिर शाम को चाय पीती थी फिर थोड़ा सा काम करती थी और फिर सो जाती थी और ना कहीं मेरा जाने का मन क करता था आप hilarता था बस मेरा बुपल में सोना हड़ जायेगा तो जब ने माहरास से जुड़ी तो मैंने यहीं अर्दास करी कि मैं मेरे क्या मैं क्या मैं अपने साथ कर रही हूं आदी जिंदगी तो मेरी सोने में बीच जाएगी क्योंकि संगजी मैं motivational speech ये वो बहुत कुछ देखती थी सुनती सब कुछ थी लेकिन action किसी भी चीज़ का नहीं हो रखा था तो life में इतना change आया तो इतने sign दिये गुरुजी ने इतना निहाल किया कि बस पूछिया नहीं तो मैंने संगत से और सत्संग से बहुत कुछ सीखा है इससे हमें बहुत energy मिलती है हमारे वहम दूर होते हैं तो हे महराज अपने चर्णों में रखना जगया हमारी और ऐसे सेवा बख्षना बस मेरा मुह आपके गुनगान करते करते ना थके ऐसी महर रखना मेरे मालिक और सब सब पर अपनी महर बरसाना यहीं पर आभी समापन करूंगे अपने सत्संग का संगा जी आग्या दें जैगुरु जी गुरु जी महराज आग्या दें माली की आ गया हुई तो फिर से सत्संग करूँगी बहुत जल्द जै गुरुजी शुक्राना गुरुजी लख लख शुक्राना मेरे माली सब पर अपनी महर करना जै गुरुजी संगा जी अंजनी आंडी जै गुरुजी संगे जी जैगुरु जी बहुत बहुत शुक्राना आप सबका जैगुरु जी